एक किसान भाई जब ट्रेक्टर ख्रीदने जाता है तो मन में उसके ये विचार आता है कि मैं ट्रेक्टर लूँ तो कौन सी कंपनी का लूँ और अगर जिस कंपनी का में ले रहूँ क्या वो बेस्ट है या नहीं दोस्तों आज इसी बारे में हम आपको कुछ डिटेल में बताने वाले है ताकि आपको ये पता हो कि जब मैं ट्रेक्टर लेने जा रहा हूँ तो क्या मैं इस कंपनी का लूँ जाना लूँ दोस्तों मेरा नम है साहिल और आप देख रहे हैं बीविस्टर आगे बढ़ने से पहले देश में चल रहे फ्रोड से रेलेटिड वीडियो अगर आपको देखनी है चाहे वो वटसप का फ्रोड हो फेस्बुक का फ्रोड हो इमेल का फ्रोड हो या किसी और तरह का कोई भी तो इस तरह की वीडियो चल की प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं और भारत की अंदर सभी राज्जों में जो जो योजने लाउग की गई है वो भी आप वहां जाकर देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको जो बेस्ट ट्रेक्टर्स हैं उनकी लिस्ट दिखाता हूं सबसे पहले हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा फिर टैफे ट्रेक्टर्स सुनालिका ट्रेक्टर्स एसकोर्ट ट्रेक्टर्स जोन डिरी ट्रेक्टर्स न्यू हॉलाइन ट्रेक्टर फिर है कुबोटा ट्रेक्टर्स इंडो फार्म ट्रेक्टर्स फिर है प्रीट ट्रेक्टर्स और लास्ट जो है वो है कैप्टन ट्रेक्टर्स दोस्तों ये जो मैंने आपको लिस्ट अभी बताई ये काफी लोगों की पसंद है लेकिन दोस्तों अगर हम एक सर्वे की बात करे या ज़ादतर किसानों की पसंद की बात करे तो दोस्तो उसमें नमबर वन पर आ रहा है महिंदरा एंड महिंदरा जी हाँ दोस्तो अपने ही आप में ये सारे ही ट्रेक्टर अच्छे हैं हम किसी भी कंपनी के बारे में इस तरह की बात नहीं कर सकते कि ये अच्छा है और ये अच्छा नहीं है सभी अपने आप में अच्छे ट्रैक्टर्स हैं लेकिन दोस्तों अगर हम खरीदारी की बात करें तो ज़्यादतर किसान महिंद्रा एंड महिंद्रा को पहली प्रैफरेंस देते हैं दोस्तों अब इसके जो महिंद्रा एंड महिंद्रा है विश भर में इनके ट्रैक्टर बेचे जाते हैं नमबर वन पर ये उस तरीके से आते हैं दोस्तों मैंने आपको ये डाउट जो पहला क्लियर कर दिया होगा कि अभी जो किसानों की पसंद है वो क्या है वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो को जाजरों को शेर कीजेगा जय हिंद जय बाद